नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। जहां एक तरफ पूरा देश कोरोना से त्रस्त है, कराह रहा है, त्राह त्राह कर रहा है, बिहार भी प्रभावित है, वहीं बिहार में एक अलग तरह की राजनीति चल रही है। अभी एक दिन पहले लालू प्रसाद यादव ने अपना जन्मदिन मनाया। पार्टी ने उसको अपने अंदाज में गरीबों को भोजन कराया और ज़्यादा से ज़्यादा प्रचारित करने की कोशिश की, क्योंकि वहाँ पे इस साल के अंत में चुनाव है। इसी दौरान जेडीयू ने एक नया मामला उठाया कि तरुण यादव कौन है, लालू प्रसाद यादव का तीसरा पुत्र है वो। यानी कि लालू प्रसाद यादव के बारे में देश जानता है कि उनके दो बेटे हैं। अब तीसरे बेटे की अचानक एंट्री होती है वो तरुण यादव के नाम से। जैसे ही जेडीयू नेता और बिहार सरकार में मंत्री नीरज कुमार ने ये खुलासा किया कि लालू यादव का तीसरा बेटा भी है, जिसके नाम के आगे पिता का नाम लालू यादव लिखा हुआ है, लिहाजा इस बात का खुलासा होना चाहिए कि तीसरा बेटा तरुण यादव ये कौन है। उसके
आपके दत्तक पुत्र हैं, ये बता दीजिए। तरुण यादव कौन? दत्तक पुत्र, क्योंकि आपके तो दो बेटे माने जाते हैं, ये तीसरा कहाँ से आ गया?
बाद बिहार की राजनीति में एकदम तूफान आ गया, आरोप लगने लगे। उन्होंने तरुण यादव के नाम पे ज़मीन खरीदी थी। नीरज कुमार ने एक एक करके कहाँ कब उन्होंने कैसे बैनामा कराया, नाबालिग बेटे के नाम से ज़मीन खरीदी, धड़ाधड़ वार किए। अब जब पूरा पूरे मामले ने तूल पकड़ लिया, तब लालू प्रसाद यादव की बड़ी बेटी मीसा यादव और tejashwi yadav सामने आए हैं और जो खुलासा हुआ है वो काफ़ी चौंकाने वाला है कि tejashwi yadav का ही नाम तरुण यादव है। और इसमें tejashwi yadav ये भी कह रहे हैं कि देश जानता है कि जब मैं क्रिकेट खेलता था तो सभी दोस्त मित्र मुझे तरुण के नाम से बुलाते थे, यानी कि तेजस्वी का निक नेम तरुण है। और ऐसे ही तेज प्रताप यादव यानी कि लालू यादव के जो बड़े बेटे हैं उनका निक नेम तेजू है। आ, घर में ऐसा होता भी है कि बच्चे को प्यार दुलार से दूसरे नाम से बुलाया जाता है। लिहाजा जैसे ही इसका खुलासा किया उन्होंने तुरंत जेडीयू पे वार किया और मीसा यादव ने कहा कि कौन सी राजनीति हो रही है कि लालू प्रसाद यादव के निजी मामलों को लेकर के हमले किए जा रहे हैं। खैर, ये राजनीति है तो वार पलटवार होता है, बट जिस तरीके से अचानक लालू प्रसाद यादव का के तीसरे बेटे का नाम उछला था, उसके बाद से ऐसा लगने लगा था कि कहीं प्रॉपर्टी के लिए लालू प्रसाद यादव ने तीसरे बेटे को गोद तो नहीं लिया है, क्योंकि इसके पहले कभी तीसरा बेटा होने की बात आई नहीं थी। उनके बड़े बेटे तेज प्रताप यादव अपनी पत्नी से तलाक को लेकर के सुर्खियों में रहे। तेजस्वी को उन्होंने एक तरह से अपना उत्तराधिकारी बनाया, जिसको कि तेज प्रताप ने अपने को आ, उनको आ, यानी कि अपने छोटे भाई tejashwi yadav को अर्जुन घोषित किया और कहा कि महाभारत के युद्ध में यानी कि सियासी युद्ध में मैं हमेशा इसका तेजस्वी का रथ खींचता रहूँगा और मदद करता रहूँगा। लेकिन घर में कहीं ना कहीं वो कलह चल रही थी, इसी बीच में ये तीसरे बेटे का नाम उछल गया था। अब इस पे विराम लग जाएगा क्योंकि तेजस्वी और मीसा ने क्लेरिफाई कर दिया है कि tejashwi yadav ही तरूण यादव है। अब ये देखते हैं कि चुनावी साल है तो इसके बाद नया हथियार कौन सा निकलता है लालू प्रसाद यादव के परिवार को घेरने के लिए और इधर लालू प्रसाद यादव के परिवार की तरफ से जेडीयू पे वार करने के लिए, क्योंकि tejashwi yadav लगातार आरोप लगा रहे हैं कि इस कोरोना काल में संकट से निपटने में मुख्यमंत्री की भूमिका जो है बहुत ही कमज़ोर रही, वो ज़मीन पे दिखाई नहीं दिए, जिसको लेकर के नीतीश कुमार ने भी वार किया था कि मैं तो लगातार समीक्षा कर रहा हूँ, काम कर रहा हूँ। तेजस्वी खुद ही बीच में गायब हो गए थे, पता नहीं था कि वो कहाँ गए हुए हैं। उनका इशारा उसी पारिवारिक विवाद की तरफ था कि दोनों भाइयों में क्लैश हो रहा है, जिसको लेकर के वो अंडरग्राउंड हो गए थे। खैर, जो भी और इसमें अपडेट मिलेगा हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।